The bandage was wound around the wound. The farm was used to produce produce. The dump was so full that it had to refuse more refuse. Hi friends, welcome to the desk Deva English spoken class. Friends, अभी अभी जो आपने स्क्रीन पर सेंटेंसेस देखे, क्या इन सेंटेंसेस के हिंदी अनुवाद आपको आता है? तो आज का क्लास बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो चलिए शुरू करते हैं एक एक करके सेंटेंसेस को हम समझते हुए। ये इंटरेस्टिंग क्यों है? क्योंकि आपने अभी जो सेंटेंस देखा, पहला सेंटेंस कि the bandage was wound around the wound. यहाँ पर वुंड और वुंड दो जगह इस्तेमाल हुआ है, यानी कि वुंड का इस्तेमाल इस सेंटेंस में, एक ही सेंटेंस में दो बार इस्तेमाल हुआ है। तो इसका मतलब क्या होता है? अगर वुंड का मतलब अगर आपको पता है तो फिर यहाँ पर दो दो बार वुंड का मतलब क्या होना चाहिए। इसी तरह के आज के जितने भी सेंटेंस हम आपको दिखाएंगे उनमें सारे में एक ही वर्ड्स को दो बार या तीन बार यूज़ किया गया है। तो उस तरह के हम सेंटेंसेस का आज हम हिंदी जानेंगे। ओके फ्रेंड्स, जैसे पहला सेंटेंस है the bandage was wound around the wound. यहाँ पर पहले वुंड का मतलब होता है घाव और एक वुंड का मतलब होता है घुमाना, यानी कि लपेटना। ओके फ्रेंड्स, मतलब हुआ इसका कि घाव के चारों तरफ एक पट्टी बांधी गई, यानी कि पट्टी घुमाई गई। ऐसा जब हम पट्टी को बांधते हैं तो घुमा कर बांधते हैं, इसके लिए यहाँ पर वुंड का इस्तेमाल होता है। दूसरा सेंटेंस है the farm was used to produce produce. यहाँ पर पहला प्रोड्यूस का मतलब होता है उपज और दूसरा प्रोड्यूस का मतलब होता है पैदा करना। तो इसका हिंदी हो गया खेत का उपयोग उपज पैदा करने के लिए किया जाता था। The dump was so full that it had to refuse more refuse. इसमें जो पहला रिफ्यूज़ है उसका मतलब हुआ मना करना और दूसरा रिफ्यूज़ जो है उसका मतलब हुआ कचरा। The dump was so full that it had to refuse more refuse. Dump इतना भरा था कि उसे ज़्यादा कचरा के लिए मना करना पड़ा। We must polish the polish furniture. यहाँ पर दोनों जगह पॉलिश का अर्थ एक ही होगा, यानी कि पॉलिश करना। तो we must polish the polish furniture, हमें पॉलिश फर्नीचर को ज़रूर पॉलिश करना चाहिए। He could lead if he would get the lead. यहाँ पर भी दो बार लीड का इस्तेमाल हुआ है, तो जो पहला लीड है वो हुआ नेतृत्व और दूसरे का मतलब भी नेतृत्व हुआ। तो इसका हिंदी हो गया वह नेतृत्व कर सकता है अगर उसे नेतृत्व मिलेगा।
The soldier decided to desert his desert in the desert. यहाँ पर डेजर्ट का इस्तेमाल तीन बार किया गया है कि सैनिकों ने रेगिस्तान में अपने जंगलों को उजाड़ने का फैसला किया। The soldiers decided to desert, उन्होंने फैसला किया उजाड़ने का। यहाँ पर डेजर्ट का मतलब हुआ उजाड़ना। हिज डेजर्ट मतलब अपना जंगल, इन द डेजर्ट रेगिस्तान में। Since there is no time like the present, he thought it was time to present the present. यहाँ पर तीन बार प्रेजेंट का इस्तेमाल हुआ है, तो इसका हिंदी हो जाएगा चूंकि वर्तमान का कोई समय नहीं था, इसलिए उन्हें लगा कि वर्तमान को प्रस्तुत करने का समय आ गया है। यहाँ पर पहला प्रेजेंट का मतलब हुआ वर्तमान, दूसरा प्रेजेंट का मतलब होता है प्रस्तुत करना, और तीसरा प्रेजेंट का मतलब भी होता है वर्तमान। A bass was painted on the head of the bass drum. यहाँ पर बांस का दो बार इस्तेमाल किया गया है, तो बांस ड्रम के सिर पर एक बांस चित्रित किया गया था। When shot at the dove, dove into the bushes. यहाँ पर दोनों जगह डोव का मतलब कबूतर होता है। जब कबूतर पर गोली मारी, कबूतर झाड़ियों में घुस गया। I did not object to the object. यहाँ पर पहला ऑब्जेक्ट का मतलब होता है आपत्ति जताना और दूसरा ऑब्जेक्ट का मतलब होता है वस्तु। मैंने वस्तु पर आपत्ति नहीं जताई। The insurance was invalid for the invalid. वे बीमा अमान्य के लिए अमान्य था। There was a row among oarsmen about how to row. Row का मतलब होता है पंक्ति, तो यहाँ पंक्तियों के बारे में ओरों के बीच एक पंक्ति थी। They were too close to door to close it. यहाँ पर क्लोज का इस्तेमाल दो बार हुआ है, तो यहाँ पर पहला जो क्लोज है उसका मतलब होता है बिल्कुल नज़दीक और दूसरा क्लोज का मतलब होता है बंद करना। वो इसे बंद करने के लिए दरवाजे के बहुत करीब थे। A seamstress and a sewer fell down into a sewer line. यहाँ पर सीमस्ट्रेस का मतलब होता है दर्जिन, यानी कि दर्जी की बीवी, और सीवर का मतलब होता है दर्जी, और जो लास्ट में सीवर लाइन बोला गया है उसका मतलब होता है नाली, यानी कि नाला। तो इसका हिंदी हो जाएगा एक दर्जिन और एक दर्जी नाली में गिर गए। To help with planting the farmer taught his sow to sow. यहाँ पर पहला सो का मतलब होता है बोना और दूसरे सो का मतलब होता है सुअर। पेड़ लगाने में मदद करने के लिए किसान ने अपने सुअर को बुआई करना सिखाया।
The wind was too strong to wind the sail. यहाँ पर विंड का मतलब होता है हवा और दूसरा विंड वाइंड है वो। The wind was too strong to wind the sail. यहाँ पर दूसरा हुआ जो विंड लिखा है वहाँ पर इसका मतलब होगा लपेटना या घुमाना, और सेल का मतलब होता है जलयान। जलयान को घुमाने के लिए हवा बहुत तेज था। Upon seeing the tear in the painting I shed a tear. यहाँ पर दोनों जगह टीयर का मतलब होगा आंसू। पेंटिंग में आंसू देखकर मैंने आंसू बहाए। I had to subject the subject to a series of test. मुझे परीक्षणों के श्रृंखला के अधीन रहना पड़ा। How can I intimate this to my most intimate friend. यहाँ पर इंटीमेट का मतलब होता है बताना और दूसरा इंटीमेट का मतलब होता है अंतरंग। मैं अपने सबसे अंतरंग मित्र को यह कैसे बता सकता हूँ? तो फ्रेंड्स, था ना बहुत ही इंटरेस्टिंग। इस तरह के सेंटेंसेस जिसमें एक ही वर्ड्स का दो बार या तीन बार इस्तेमाल हुआ है, ऐसे इसमें ज़्यादा मुश्किल नहीं होता है। मुश्किल इसलिए होता है क्योंकि हमें वोकेबुलरी ठीक से पता नहीं होता है कि उसका अर्थ क्या होता है। ओके फ्रेंड्स, वरना ये मुश्किल नहीं है। तो उम्मीद करता हूँ कि आज का वीडियो बहुत ही मज़ेदार लगा होगा आपको और बहुत कुछ सीखने को भी मिला होगा। तो फ्रेंड्स, लाइक ज़रूर कर दिया कीजिए, कमेंट किया कीजिए और वीडियो को किसी एक दोस्त तक शेयर भी ज़रूर किया कीजिए। तो अब तक हमारा वीडियो देखने के लिए thanks, thanks a lot and धन्यवाद।
अगर आपको english में लिखना पढ़ना नहीं आता है और आप लिखना पढ़ना सीखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल पर जाइए, चैनल के प्लेलिस्ट पर ऊपर प्लेलिस्ट लिखा हुआ होगा, उस पर क्लिक कीजिए। फिर उसके बाद सारे प्लेलिस्ट खुल जाएंगे और ऊपर से जो तीसरे नंबर पर है जहाँ पर लिखा है english में लिखना पढ़ना सीखे, उस प्लेलिस्ट को क्लिक कीजिए, सारे वीडियोज आ जाएंगे। यहाँ पर सात वीडियो हैं, इन सातों वीडियोज़ को देखने के बाद आपको english में लिखना पढ़ना ज़रूर आ जाएगा।